Dear students, welcome to Durga tutorial online classes. English basic to advance हम लोग पढ़ रहे हैं, यह सत्रहवां भाग है। अगर आप पिछली वीडियोज को नहीं देखे हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से उन वीडियोज को देख सकते हैं। तो आइए जानते हैं आज का टॉपिक हमारा क्या है और हम लोग आज क्या पढ़ेंगे। आज का हमारा टॉपिक है use of is am are with personal pronoun, जिसको हम लोग शॉर्ट में पीए कहेंगे, as subject and adjective of quality and noun as object. यहाँ पे रूल देखिए, personal pronoun plus is am are plus A O Q, adjective of quality. I के साथ जब भी लगता है एम लगता है, वी के साथ आर लगता है, यू के साथ आर लगता है, ही सी के साथ इज लगता है, इट के साथ इज लगता है, दे के साथ आर लगता है। ये सारी चीज़ें हर जगह एक जैसी रहेंगी, इसमें कोई बदलाव नहीं आएगा। आगे बढ़ते हैं। अब कुछ एग्जाम्पल्स को देखिए आप। मैं धनी हूँ, I am rich. हम लोग मजबूत हैं, वी आर स्ट्रांग. तुम बीमार हो, you are ill. वह भूखी है, शी is hungry. वे लोग चिंतित हैं, they are worried. आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अगला rule, noun plus is am are plus A O Q. इसमें क्या है, मोहन खुश है, मोहन यहाँ पे नाउन है, मोहन is happy. लड़के तेज हैं, द बॉयज आर इंटेलिजेंट. लड़कियाँ सुंदर हैं, द गर्ल्स आर ब्यूटीफुल. घोड़े तेज हैं, the horses are fast. Rohit और मोहित तेज हैं, Rohit and Mohit are intelligent. अगला रूल देखते हैं, P A plus noun plus is are plus A O Q. P A का अर्थ आपको पता है, पोजेसिव एडजेक्टिव। अगर इसके बारे में जानकारी आपको नहीं है तो आप पिछली वीडियो को देख सकते हैं, उसमें इसके बारे में विस्तार से बताया गया है। थोड़ा सा आपके जानकारी के लिए मैं बता दूं, पोजेसिव एडजेक्टिव में मेरा, मेरी, तुम्हारा, तुम्हारी, आपका, आपकी, ये सब चीज़ें शामिल हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, मेरा भाई खुश है, माय ब्रदर इज हैप्पी. तुम्हारी बहन सुंदर है, योर सिस्टर इज ब्यूटीफुल. उसके बच्चे तेज हैं, his children are intelligent. आपकी गाड़ी लाल है, योर कार इज रेड. आपका मकान अच्छा है, योर हाउस इज गुड. आगे बढ़ते हैं। अब देखिए personal pronoun plus is are plus noun. इसमें क्या है, एग्जाम्पल देखिए, मैं डॉक्टर हूँ, I am a doctor. हम लोग डॉक्टर हैं, वी आर डॉक्टर्स. वह गायिका है, शी इज ए सिंगर. वे लोग नेता हैं, दे आर लीडर्स.
अगला rule, P A plus noun plus is are plus noun. इस चीज़ को ध्यान से समझिए। पहला एग्जाम्पल देखिए, मेरा भाई शिक्षक है, my brother is a teacher. हम लोगों के पिता नेता हैं, our father is a leader. तुम्हारे भाई गायक हैं, your brothers are singer. उसकी पत्नी गायिका है, his wife is a singer. आपका बेटा डॉक्टर है, your son is a doctor. अभी तक आपने जो भी समझा उसको समझने के बाद आप आसानी से एक्सरसाइज बना सकते हैं। उस पर एक्सरसाइज दिया हुआ है। इस एक्सरसाइज को आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से लिखना है, इसे खुद से बनाना है और बना के आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप पे आप बना के भेजिएगा तो हम आपको रिप्लाई देंगे। आप कितना सही बना पा रहे हैं, कितना गलत बना पा रहे हैं, इसका अंदाज़ा लगाने के लिए आप इसे ज़रूर बनाइए। ये सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सपोर्टिंग वर्ड मीनिंग जो है, जितने एक्सरसाइज में आपको दिए गए हैं सेंटेंस, उससे रिलेटेड सारे यहाँ पे वर्ड मीनिंग आपको दे दिया गया है। इसको भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से नोट कर सकते हैं। जहाँ पे कठिनाई होती है वहाँ पे आप इससे मदद ले सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।